दोस्तो आप लोगों की जानकारिक लिए बता देता हूं कि जल्द ही अब आप लोगों के बीच में कबूल है सीजन 3 ओफिसल डेट आ चुकी है जिसमें की करन सिंग गिरोवर और सुर्वी जोती एक बार फिर से आप लोगों के बीच में इंटरटेन्मेंट करते नजर आने वाले हैं दोस्तो टेलिवीजन की काफे बड़े स्टार हैं जो की पुरानी स्टार कास्ट के साथ ही सीजन 3 में कमबेक कर रहे हैं पुरानी स्टार कास्ट की बात की जाएं तो पुरानी स्टार कास्ट में जो की आपने देखा होगा कि करन सिंग ग्रोवर की मौम का किरदान निवाने वाली एक्टर कबूल है 2.0 में भी नजर आई थी। वहीं सुर्वी जोती की बात की जाएं तो सुर्वी जोती पहले से ही काफी महान एक्टर हैं और उनका हर कोई वाकई में आज की टाइमें काफी फैन्स हैं उनकी इस इंडिया के अंदर भी इंडिया के भार भी वहीं मिश्टर असद एहमद खान की भूमी का निवाने वाले एक्टर करन सिंग ग्रोबर एक बार फिर से अपने उनी जल्वाओं को बखेरते हुए कबूल है सीजन 3 के लिए तियार हो चुके हैं क्योंकि दोस्तों काफी समय से उम्मीद लगा जा रही थी कि करन सिंग ग् की दोनों ही किर्दार सूपर डूपर हिट किर्दार हैं जो कि लोगों ने उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद भी किया है और एक बार फिर से लोग दूसरे स्रेणी में आने जा रहे हैं क्योंकि तीसरे पार्ट के लिए लोग काफी समय से एकसाइटिड भी हैं वहाई एक टेलिवीजन सीरीज में दिखाए जाएगा टेलिवीजन सीरियल के साथ ही लोगों को बहुत ज़्यादा मजादने लगा है दोस्तों आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि कबूल है टू पॉइंटों जिसमें इंडियन जासुस की भूमी का निभाई ती करन सिंग और एक इंडियन प्लेयर की भूमी का भी निभाई ती असद एहमद खान के किरदार में वाकई में लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद भी किया था वहीं इस बात की जाएं सुर्वी जोती की तो पाकिस्तानी मिनिश्टर की बेटी थी और मिस जोया फारुकी के नाम से किरदार किया था लोगों ने इन दोनों की बांडिंग को बहुत यादिक पसंद किया था जिसके कारण इन दोनों की पॉपिलर्टी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और आने वाले टाइम में कबूल है सीजन 3 फिर से सुने मियारा फरवरी में दस्तक दे रहा है दोस्त बताये थैंक यू सो मुच गाई